सब्सक्राइब करें बोल्ड स्काई YouTube channel, bell icon को दबाएँ और पाएँ इंटरेस्टिंग वीडियोस। मैं हूँ नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई। दोस्तों, स्ट्रीट फ़ूड आइटम हर किसी को पसंद होते हैं और इन्हीं स्ट्रीट फ़ूड आइटम में शुमार होते हैं मटर कुलचे, जिसे कि आप दिल्ली और दिल्ली के आसपास के इलाकों में आम तौर पर बिकता हुआ देखेंगे। अमूमन नाश्ते में खाए जाने वाला ये स्ट्रीट फ़ूड अपने आप में एक भरपूर मील होती है। तो फिर अगर आप भी सुबह के नाश्ते में या फिर संडे की सुबह सुबह एक ऐसा ही कोई स्ट्रीट फ़ूड आइटम नाश्ते के तौर पर अपने घर में बनाना चाहते हैं तो फिर देर किस बात की। आइए जानते हैं आज कैसे आप घर पर बना सकते हैं मटर कुलचे। इसे बनाने के लिए हमें ये करना है कि सूखी मटर को अपनी ज़रूरत के हिसाब से लेकर अच्छी तरह धोकर रात भर के लिए पानी में भिगो कर रख देना है। सुबह दो तीन सीटी लगाकर इसे उबाल दीजिए। अब इससे आगे हमें क्या करना है ये हम बताएँगे, लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि इसके साथ खाए जाने वाले कुलचों को बनाने के लिए हमें क्या करना है। तो करना कुछ नहीं है, हमें एक बड़ा बाउल लेना है और इस बाउल में एक कटोरी आटा लेना है। अब इसमें हम डालेंगे करीब आधा चम्मच चीनी, ज़रूरत के मुताबिक नमक, आधा टीस्पून बेकिंग पाउडर, आधा टीस्पून बेकिंग सोडा, आधा कप दही और अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिलाकर सॉफ्ट आटा गूंद लेंगे। आप देख सकते हैं कि आटा हमारा गुथ चुका है। अब इसे दो से चार घंटे रेस्ट के लिए हमें छोड़ना है। तो इसके लिए हमें करना ये है कि एक गीला कॉटन का कपड़ा लेकर इस आटे को चारों तरफ से अच्छी तरह कवर कर देना है और किसी ऐसी जगह पे रख देना है जहाँ पर आटा जल्द से जल्द उठ सके। दो से चार घंटे रखने के बाद आप देख सकते हैं कि आटा फूल गया है और अब हम इसको एक बार फिर से मार लेंगे। एक बार फिर से मारने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे और इस पाँच मिनट में हम तैयार कर लेते हैं अपने मटर। मटर को तैयार करने के लिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पर उबला हुआ मटर तैयार है। मैंने इसे सिर्फ नमक डालकर उबाला है। कई लोगों को पीला रंग पसंद होता है तो आप चाहें तो इसे उबालते वक्त इसमें हल्दी पाउडर भी शामिल कर सकते हैं, इससे इसका कलर पीला आएगा। मुझे ऐसे ही पसंद है इसलिए मैंने ऐसे ही बनाया है। अब जितना आपको अपने मेहमानों को सर्व करना हो या अपने परिवार को सर्व करना हो, अपनी ज़रूरत के हिसाब से एक बाउल में उतना ही मटर लीजिए। अब इसमें हम डालेंगे आधा टीस्पून या अपनी ज़रूरत के हिसाब से चाट मसाला, आधा टीस्पून या फिर अपनी ज़रूरत के हिसाब से अमचूर पाउडर। उबालते वक्त हमने थोड़ा सा नमक इस्तेमाल किया था, इसलिए यहाँ पर हम थोड़ा ही नमक का इस्तेमाल करेंगे। साथ ही अगर आप लाल मिर्च शामिल करना चाहें तो आप वो शामिल कर सकते हैं। हमने यहाँ एक चौथाई टीस्पून लाल मिर्च ली है। अब हम इसमें शामिल करेंगे एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज, एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा टीस्पून अदरक कटी हुई। साथ ही यहाँ शामिल करेंगे एक नींबू का रस और आधा कप फ्रेश हरी धनिया बारीक कटा हुआ। अब इन सारी चीज़ों को दो चम्मच की मदद से अच्छी तरह से मिला लेंगे। लीजिए, हमारे मटर बनकर तैयार हैं। अब बारी आती है कुलचों को बनाने की। कुलचे बनाने के लिए हम आँच पर तवे को रखेंगे और पूरी बनाने के लिए जितनी बड़ी लोई लेते हैं, उससे थोड़ी सी बड़ी लोई लेंगे और अच्छी तरह चकले पर बेल लेंगे। जब हम कुलचा बेल चुके हों तो ये वक्त है इस पर तिल को सजाने का। हरा धनिया भी लगाएँगे। एक बार फिर से बेल लेंगे ताकि सारी चीज़ें अपनी अपनी जगह पर टिक जाएँ। इसके बाद हम आहिस्ता से चकले से कुलचे को अलग करेंगे। और अब कुलचे के दूसरी तरफ़ अच्छी तरह चारों ओर पानी लगा देंगे ताकि पानी वाला हिस्सा तवे से अच्छी तरह से चिपक जाए। इसके बाद हम ये कुलचा तवे पर डालेंगे। आँच धीमी रखेंगे। एक मिनट तक सेकने के बाद अब हम तवे को उल्टा कर देंगे, ठीक वैसे ही जैसे इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब आप चारों तरफ़ से कुलचे को मीडियम आँच पर सेंक लीजिए। आप देख सकते हैं कुलचा अच्छी तरह से लाल हो गया है। अब वापस तवे को पलटिए। एक चम्मच या चाकू की मदद से तवे को कुलचे से अलग कर लीजिए। इसके बाद इस कुलचे पर मक्खन या घी लगाइए। लीजिए, तैयार हो गया आपका कुलचा। अब इस गर्मा गर्म कुलचे को मटर के साथ सर्व कीजिए और मज़ा लीजिए सुबह के नाश्ते में इस अमेजिंग स्ट्रीट फ़ूड का।
उम्मीद करते हैं नाश्ते में बनाया जाने वाला ये मशहूर स्ट्रीट फूड आइटम आपको बेहद पसंद आया होगा और आप इसे अपने नाश्ते में शामिल करके अपने दिन की एक मज़ेदार शुरुआत करेंगे। तो फिर देर मत कीजिए, कल सुबह ही इसे अपने नाश्ते में बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिए। और आपने तो देख ही लिया ना कि बनाने में कितना आसान है। तो फिर आप जुट जाइए इस रेसिपी को बनाने में, हम जुट जाते हैं आपके लिए एक और नई रेसिपी को लाने में। फ़िलहाल इसी के साथ चाहते हैं आपसे इजाज़त, बहुत जल्द मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। फ़िलहाल अभी के लिए बोल्ड स्काई में बस इतना ही।